नमस्कार किसान भाईयों इस केत में 95-95 सोईबिन लगी हुई है इसमें चोड़ी फत्ति का खर्पतवार बहुत अधिक है इसको दूदी के नाम से भी जाना जाता है दूदी के नाम से इसमें बहुत अच्छी अच्छी कमपनी की दवाईया भी प्रयोक करके देख लिए यह इसकी ग्रोथ रुख जाती है पर वह फिर वापिस से घ्रोथ कर लेता है यह खर्पतवार जाता ही नहीं है मतलब किसी भी दवाई से इसके लिए हमें क्या करना चाहिए यह सबके मन में एक सवाल उत्पण्य होता है तो इसके लिए हमको अगली फसल में भी यह होगी इसका बीज बन चुका है तो यह अगले फसल में भी होगी तो हमें गेहूं हमारी MP में ज्यादे तर गेहूं बहुए जाते हैं तो गेहूं बोकर इसमें 240 नामक दवाई का प्रियोग करने से यह पूरी तरह से जल जाएगी और इसका बीज भी खतम हो जाएगा बीज भी खतम बहुत उखार देंगे तो इसका पूरी तरीका से बीज खतम हो जाएगा और यह खेत में अभी होगी नहीं और आपका सोईविन का पदन भी अच्छा होगा और गेहूं का भी अच्छा होगा साथ ही साथ धन्यवाद किसान भाई हमाई जान करें अच्छी लगी हो तो लाइकन को भी प्रेस कर दें धन्यवाद किसान भाई हो